Summers are round the corner and the most traumatized victim during summer season is of course our refrigerator. जैसे ही शुरू होती हैं गर्मियाँ, हम स्टोर करने लगते हैं बहुत सारी चीज़ें अपने फ्रिज में, चाहे हो वो ड्राई फ्रूट्स या बहुत सारे मसाले। ऐसे में बहुत ज़रूरी हो जाता है कि फ्रिज ऑर्गेनाइज रहे और सामान कम रहे, क्योंकि जब फ्रिज ऑर्गेनाइज होता है तब एयर अच्छे से सर्कुलेट होती है और अगर चीज़ें जब विजिबल होती हैं तो food wastage भी कम होती है। Hello everyone, my name is Neha and welcome to your channel it's good to be home. जो लोग मुझे पहली बार देख रहे हैं उनको बताना चाहती हूँ, मेरा नाम नेहा है और मैं वीडियोस बनाती हूँ होम स्टाइलिंग, होम ऑर्गेनाइजिंग और बेसिकली कवर करती हूँ वो सारे टॉपिक्स जो कि रिलेटेड होते हैं हमारे घर से या फिर हमारे होम से। तो चलिए आज शुरू करते हैं। मैं आपको दिखाती हूँ कि मैंने अपने फ्रिज को कैसे ऑर्गेनाइज किया हुआ है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो ये हमारा एल जी का डबल डोर refrigerator है जिसकी कैपेसिटी तीन सौ साठ लीटर्स है और ये कन्वर्टेबल मॉडल है, मतलब हम फ्रीज़र को भी फ्रिज की तरह कन्वर्ट करके यूज़ कर सकते हैं अगर कभी रिक्वायरमेंट हो तो। तो सबसे पहले ऊपर में मैंने रखा हुआ है एक मनी प्लांट, क्योंकि फ्रिज की हाइट काफ़ी ज़्यादा है तो ज़्यादा चीज़ें मैं ऊपर नहीं रख सकती, तो ये मनी प्लांट एक लो मेंटेनेंस प्लांट है, तो तीन चार दिन में एक बार पानी डाल के हो जाता है और सामने से क्योंकि डोर है तो लाइट भी मिलती रहती है, तो वो है। ये फ्रीज़र वाले डोर पर थोड़े से कुछ मैग्नेट्स हैं जो हम कहीं कहीं गए थे वहाँ से हमने लिए हैं या किसी ने सुवेनियर दिए हैं लाकर, और कुछ जो मैग्नेट्स हैं वो मैंने अमेज़न से परचेज़ किए हुए हैं। तो ये इस तरह से रहता है। ये ऑप्शन जो है एक्सप्रेस फ्रीज का मिल जाता है यहाँ पर, मतलब अगर लाइट नहीं होती है, पावर कट होता है तो दस घंटे तक अगर एक्सप्रेस फ्रीज के मोड पे अगर हम रखते हैं तो वो चीज़ें मेल्ट नहीं होती और ख़राब नहीं होती। ये डुअल फ्रीज का ऑप्शन मिल जाता है कि फ्रीज़र को हम कन्वर्टेबल कर, कन्वर्ट करके हम फ्रिज बना सकते हैं। यहाँ पर इको फ्रेंडली वाला ऑप्शन मिल जाता है, मतलब अगर कभी वेकेशन वगैरह पर जाते हैं तो फिर वो आ, मतलब कम एनर्जी से कुछ कम यूनिट्स लेकर चलता है। और यहाँ पर चाइल्ड लॉक मिल जाता है। तो सबसे पहले चलिए देखते हैं कि फ्रीज़र वाले पार्ट में क्या रहता है। तो सबसे पहले ऊपर वाले सेक्शन में आते हैं तो ये एक बड़ा बॉक्स है, ये इसमें ग्रेटेड चीज़ रहता है, पिज़्ज़ा या किसी भी चीज़ के लिए जो हम यूज़ करते हैं तो इसमें ग्रेटेड चीज़ रहता है।
ये यहाँ पर फ्रेंच फ्राइज रहते हैं। फ्रेंच फ्राई का एक और पैकेट नया भी यहाँ पर है, लेकिन जब ये ख़त्म हो जाएंगे तब मैं वो उसको निकाल कर इसमें फिल कर दूँगी। इसमें ग्रीन पीस रहती हैं, ये ऐसे पैकेट्स में हैं। ये बर्गर पैटी का बॉक्स है, इसमें बर्गर पैटीज रहती हैं। और फिर ये जो फोर्थ वाला बॉक्स है इसमें रहता है हमारा स्वीट कॉर्न। तो ये इस तरह से रहता है बॉक्स। और ये यहाँ पर ये फ्रेंच फ्राइज का पैकेट है और एक ये यहाँ पर और थोड़ी सी ग्रीन पीस है, क्योंकि हम ज़्यादा ग्रीन पीस स्टोर करते हैं जिससे वो पूरे साल अच्छे से चल जाता है। तो ये यहाँ पर बॉक्स रहते हैं और इसके ऊपर रहता है ये हमारा चीज़ का बॉक्स। फिर ये जो नीचे वाले इसमें आते हैं पार्ट में, इसमें यहाँ पर ये सूजी रहती है, सूजी का बॉक्स है और मैदा। सूजी और मैदा मेरा उतना यूज़ नहीं होता, तो मैं अगर हाफ के जी भी लेती हूँ तो वो ख़राब होने लगता है, तो मुझे फ्रीज़र में रखना पड़ता है। किसी का जल्दी जल्दी यूज़ हो तो उसकी ज़रूरत नहीं है। फिर यहाँ पर ये राइस फ्लोर एक रहता है और यहाँ पर खसखस रहता है, ये बहुत ही कम बचा है तो अभी लेना है। इसके पास में एक ये नैरो सी ट्रे रहती है, इसमें हमारी आइसक्रीम ब्रेक रहती है या कोन्स जो भी, अभी आइसक्रीम नहीं है तो ये खाली है। और ये यहाँ पर ये आइस का रहता है और यहाँ पर ये इमरजेंसी पर्पसेस के लिए यहाँ पर ये आइस पैक रहता है, ई ये आइस पैक। फ्रीज़र डोर में भी इधर छोटे छोटे ग्लास कंटेनर्स हैं, इसमें मसाले रहते हैं, जैसे ये बिरयानी का मसाला, ये पाव भाजी, ये सांभर मसाला, वेज बिरयानी मसाला, चिकन मसाला और ये चना मसाला। इनको भी मैंने जो मसाले के कार्टन रहते हैं उनसे ही एक छोटा सा वो काट करना पैच जैसा जहाँ पर नाम लेबल रहता है उससे सेलो टेप से स्टिक कर दिया है। और नीचे में वही ड्राई फ्रूट्स रहते हैं, आधे ड्राई फ्रूट्स फ्रीज़र में रहते हैं, आधे किचन में रहते हैं। और ये कोको पाउडर और यहाँ पर सैफरन।
fridge को मैंने लाइन किया हुआ है इस तरह के fridge लाइनर से।
है उस पर आते हैं। इसमें पीछे है एयर वेंट, तो ये वाला जो सेक्शन है ये सबसे ज़्यादा कूल रहता है। तो यहाँ पर मैं अपना स्टोर करती हूँ सारे डेयरी वाले जो प्रोडक्ट्स रहते हैं। ये बटर है, यहाँ पर चीज़ है, कुछ और फ्लेवर्ड बटर अगर चाहिए होता है तो वो इस स्पेस में ऑक्यूपाई हो जाता है। यहाँ पर एक और छोटी सी बास्केट है जिसमें जिंजर गार्लिक पेस्ट और इसमें गार्लिक रहते हैं, पील्ड गार्लिक जो रहते हैं वो रहते हैं। फिर यहाँ पर वही बटर और यहाँ पर चॉकलेट्स हैं। और फिर उसके नीचे वाला जो सेक्शन है इसमें आ, मील प्रेप के लिए है, इसमें गार्लिक वो सॉरी जिंजर रहती है। ये वाला जो बॉक्स है इसमें ग्रीन चिली और करी लीव्स रहते हैं।
उसके बाद ये वाला बॉक्स, तो फिर ये ग्रीन पीस हैं, अगेन आजकल सीज़न में हैं, अभी तो आ रही हैं, ये पील्ड हैं। और उसके बाद ये वाला तो आपने देखा ही होगा, इसमें अनियन और टोमेटो रहते हैं फॉर फास्टर कुकिंग, जल्दी जल्दी हो जाता है। आ, ये बॉक्स में पनीर रहता है क्योंकि हमारे घर के पास एक शॉप है, वहाँ पर बहुत अच्छा पनीर सॉफ्ट वाला भैया देते हैं, तो हम लोग कोशिश करते हैं कि पैक वाला नहीं खाएं, ये बहुत अच्छा होता है। पीछे जो रहता है ये मेरा आ, मिल्क वाला वेसल है, ये लंबा वाला है तो इसमें दूध रहता है। और ये ऐसे लंबे वाला हमने शिरडी से ख़रीदा था और मैंने पुणे से भी एक दो लिए थे जब हम पुणे में थे। तो ये वर्टिकल स्पेस को यूटिलाइज़ करने के लिए इस तरह के जो वेसल्स रहते हैं वो बहुत अच्छे रहते हैं। फिर अगेन इसमें ये हमारी धनिया पुदीना की चटनी है। इसके बाद वाला जो शेल्फ आता है इसमें ये ब्रेड बॉक्स है, तो इसमें ब्रेड रहता है। पनीर तो मैंने आपको बता दिया था। फिर ये वाला जो है इसमें मैं मलाई कलेक्ट करती हूँ और ये काफ़ी डीप और बड़ा है, तो जो मतलब हैंड ब्लेंडर से लगा चलाने का होता है वो इसी में हो जाता है, मुझे दूसरा कोई भी बर्तन यूज़ करने की ज़रूरत नहीं पड़ती, तो मैं इसमें कलेक्ट करती हूँ। अभी तो कम है, जब ये आधा फिल हो जाता है तब इसमें मैं चर्न करती हूँ। पीछे वाला जो है यहाँ दो स्टोरेज बॉक्सेस हैं, एक में ये डोसा बैटर है क्योंकि साउथ इंडियन बहुत हमारे यहाँ बनता है, तो ये डोसा बैटर। और ये आटे का बॉक्स है, इसमें आटा गूंदा हुआ रहता है। और ये दही का है, दही इसमें रखती हूँ। दही का कोई ऐसे डेडिकेटेड बर्तन नहीं है जो मतलब जिसमें ठीक लगता है कि जितना जमाना है दही उस हिसाब से करती हूँ। फिर ये वाला फिर ये वाला जो शेल्फ आ जाती है ये लेफ्ट ओवर की शेल्फ है, इसमें सब्जी है कुछ, कल परवल आलू का मैंने बनाया था। इसमें बॉइल्ड राजमा है थोड़ा सा क्योंकि लास्ट कल मैंने बनाया था, मुझे लगा बहुत ज़्यादा है। और ये डोसे की चटनी है आज जो बनाया था। इस तरह का एक बॉक्स है, इसमें कोरिएंडर लीव्स या मिंट लीव्स जो भी होता है वो स्टोर करती हूँ। नीचे टिश्यू डाल दो तो फिर मॉइस्चर एब्जॉर्ब अच्छे से कर लेते हैं। और इस तरह का जो वेसल रहता है ना, अभी इसमें सांभर है, जो ये कॉपर बॉटम वाले जो लोग माइक्रोवेव यूज़ नहीं करते, अगर वो स्टोरेज के लिए अगर ऐसे वाले यूज़ करते हैं तो इनको डायरेक्टली फ्लेम पर रखना और गर्म करना इजी हो जाता है। और फिर ये जो नीचे वाला है इसमें ये हमारा एग वाला बॉक्स आता है, इसमें ट्वेंटी फोर एग्स आ जाते हैं।
तो ये इधर रहता है क्योंकि हम लोग ब्रेकफास्ट में बहुत प्रेफर करते हैं एग्स खाना, तो उधर तो सिर्फ छः आठ एग्स ही आ पाते हैं, तो उतना नहीं होता। फिर यहाँ पर जो है ये कन्वर्टेबल बॉक्स है, ये भी टेम्परेचर कंट्रोल यहाँ पर कर सकते हैं। तो अभी आ, मैंने लो पर किया हुआ है। इसमें यहाँ पर फ्रूट्स हैं, तो एक प्लेट में मैंने ये ग्रेप्स रखे हुए हैं जिससे नीचे का ये जो है लाइनिंग गंदा ना हो। फिर हमारे पास इस समय हमारे पास मैंगो और ऑरेंज हैं, यही फ्रूट्स हैं अभी। फिर ये जो आ जाता है वेजिटेबल वाला बॉक्स है, और वेजिटेबल वाला बॉक्स का मुझे बहुत ही अच्छे ये कंटेनर्स मिले हैं अमेज़ॉन से, जो कि ये बहुत ही आ, मतलब देखिए जैसे एयर का भी इससे सर्कुलेशन होना बहुत अच्छा है। और इसके साथ के ये जो डिवाइडर्स हैं ये अपने आप हिसाब से आप कहीं भी लगा सकते हो क्वांटिटी के हिसाब से। एक में ये बैगन और कैप्सिकम मैंने रखा हुआ है, और इधर भिंडी और ये करेला है, और यहाँ पर जो है अरबी है। और ये वाला भी जो है इसमें मैंने बीच में डिवाइडर नहीं लगाया हुआ है, ये भी उसी तरह का बास्केट है। और इसमें मैंने टमाटो स्टोर किए हुए हैं क्योंकि आजकल थोड़ा कोविड टाइम है तो ज़्यादा सब्जियां आ रही हैं। वैसे मैं तीन चार दिन की सब्जियां ही लाती हूँ तो थोड़ी सी ज़्यादा हैं। ये कॉलीफ्लावर भी है और ये लौकी भी है, तो ये इस तरह से रहता है।
ये बास्केट्स मैंने अमेज़ॉन से ख़रीदी हैं। ये थ्री का सेट था और ये देखिए कितनी डीप हैं। इनके हर बास्केट के साथ दो डिवाइडर आए हैं जिसे हम अपने अकॉर्डिंग फिक्स कर सकते हैं जितनी क्वांटिटी है सब्जी की। वैसे तो ये मल्टीपर्पज़ बास्केट है, लेकिन मैंने इनको फ्रिज में वेजिटेबल सॉर्ट करने के लिए यूज़ किया हुआ है। देखिए इस तरह से ये तीन कंपार्टमेंट में डिवाइड हो गई हैं। मैंने एक बड़ा छोटा छोटा फिर लगाया है और ये काफ़ी डीप हैं, जिससे कि जो वेजिटेबल बास्केट होती है फ्रिज की, उसका जो वर्टिकल स्पेस है वो अच्छे से ऑर्गेनाइज हो जाता है। तो मुझे बहुत पसंद आई। लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में छोड़ दिया है।
ये जो डोर वाला पार्ट आ जाता है इसमें भी काफ़ी स्टोरेज है हमारे फ्रिज में। इसमें ऊपर तो ये एग्स वाला जो सेक्शन है, ये वाला ये ब्यूटी एंड केयर है। इसमें बच्चों के नेबुलाइज़र, आई ड्रॉप्स, इंसुलिन अगर मम्मी जी डैडी जी कभी आते हैं तो, फिर ये बच्चों का नेबुलाइज़र की सिरिंजेस एंड ऑल है। यहाँ पर वही सॉसेज, मेयोनेज, मस्टर्ड सॉसेज वगैरह हैं। ये लेमन जूस है, ये पीछे मैंने ग्लूकॉन डी है, पीछे अनियन और गार्लिक पाउडर्स हैं, ये पास्ता सॉस, ये पिज़्ज़ा पास्ता सॉस। हाँ, और ये कंटेनर बहुत ही स्पेशल है क्योंकि इसमें मैं स्टोर करती हूँ बाहर से आने वाले सारे पिज़्ज़ा के साथ जो चिली फ्लेक्स और आ, ये ऑरिगेनो आते हैं। चाहे कितना भी कोई भी ब्रांड ले लो, पर ये वाला टेस्ट किसी में भी नहीं होता है। जो पिज़्ज़ा हट और डोमिनोज़ के साथ आते हैं वो कुछ अलग ही होते हैं।
तो फिर उसके बाद आ जाते हैं इस सेक्शन पर। ये सेक्शन जो है इसमें ये एक मैंने कंटेनर रखा हुआ है क्योंकि ये इसमें सारे सारे जो पाउच हैं वो अरेंज कर लेती हूँ। टैमरिंड पेस्ट और ये छोटे वाले सैशे वेज मेयोनेज़ और ये गार्लिक चटनी, शेजवान चटनी और जो भी कुछ है जो आधे यूज़ हुए होते हैं वो सारे इसमें आ जाते हैं। और मेयोनेज़ का जो ये वो है ना पाउच, इसको मैं ऐसे फ्लैटन कर देती हूँ थोड़ा सा, जिससे ये पीछे वाले स्पेस में अच्छे से आ जाता है। फिर उसके बाद ये पता नहीं कोई लेमन ड्रिंक है, वो लाए इस बार। ये केचप रहता है। फिर ये आजकल थोड़ा टफ टाइम है तो दूध का थोड़ा मैं रखती हूँ। पीछे एक एवरीडे का पैकेट भी है, इनकेस कभी नहीं आता है तो हम ये यूज़ कर लेते हैं। और फिर ये बच्चों के वही पेपर बोट वो सब कुछ रहता है। और नीचे वाला शेल्फ है वो सिर्फ पानी का रहता है, तो ये पानी की बॉटल।
A clean, organized और फंक्शनल fridge ना सिर्फ हेल्प करता है आपका टाइम सेव करने में, but it also helps you to eat stay eat healthy, stay healthy and stop wasting food.
तो ये था मेरे fridge का ऑर्गेनाइजेशन वीडियो। I hope आपको अच्छा लगा होगा और अपने fridge को ऑर्गेनाइज करने के लिए कुछ टिप्स ज़रूर मिले होंगे। तो अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा और ऐसे ही इंटरेस्टिंग यूजफुल वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। अगली बार मिलते हैं एक और इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय।
एक ऑर्गेनाइज्ड और फंक्शनल fridge ना सिर्फ आपको हेल्प करता है, एक clean, organized और फंक्शनल fridge ना आपको सिर्फ।